अस्सलाम वालेकुम एंड welcome class. मैं हूं आपका टीचर Syed Bakht। हम पढ़ रहे हैं 2nd year mathematics और आज का टॉपिक है Exercise 1.2 की क्वेश्चन नंबर 3 की डिटेलिंग। क्वेश्चन नंबर 3 की डिटेलिंग मैं क्यों बोल रहा हूँ, हमें यहाँ पे सिर्फ एक चीज़ समझनी है और ये क्वेश्चन झटपट हो जाएगा, या just like a blink without finding the inverse. तो यहाँ पे एक चीज़ समझ आ गई कि जो क्वेश्चन नंबर 2 में हमने डिटेल से डिस्कस किया कि इनवर्स कैसे फाइंड करते हैं, वो यहाँ पे नहीं करना विदाउट फाइंडिंग द इनवर्स। तो करना क्या है, state the domain and range of F inverse. जैसे हमने, आई होप सो कि आपने रिसेंट लेक्चर्स मेरे सारे देखे होंगे, जैसे हमने Exercise 1.1 में डिटेल से डिस्कस किया डोमेन क्या होती है, रेंज क्या होती है, डोमेन कैसे फाइंड करते हैं, रेंज कैसे फाइंड करते हैं फंक्शन की, नॉट एफ इनवर्स की, एफ की। तो अगर किसी ने वो क्लासेस मिस की हैं, highly recommended that description box में लिंक ऐड है Exercise 1.1 कंप्लीट का, उसको क्लिक करो, पूरी Exercise 1.1 देखो सीक्वेंस में, और प्लेलिस्ट में आपको वीडियोस मिलेंगी डोमेन और रेंज क्या होती है। और फुल बुक की तो एक एक्सरसाइज की प्लेलिस्ट चल ही रही है कि फुल बुक पे क्लिक करोगे तो सीक्वेंस में जैसे 2nd year स्टार्ट होता है वहाँ से लेके सीक्वेंस में सारी वीडियोस आपको मिलेंगी। तो अगर फुल बुक को क्लिक करोगे तो उसमें एक पहली वीडियो है पेयरिंग स्कीम के रिलेटेड कि आपकी 2nd year की बुक का इंट्रोडक्शन प्लस पेयरिंग स्कीम, तो वो वीडियो ज़रूर देखना, कोई मिस ना करना। Back to the topic. Okay, तो हम यहाँ पे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि डोमेन रेंज हम फाइंड कैसे करते थे, वो तो हम जानते हैं, बट एफ इनवर्स की डोमेन रेंज के बारे में हमें नॉलेज होना चाहिए। उसकी रीज़न क्या है, domain and range is a very simple topic, उसको फाइंड करना भी बहुत आसान है, छोटे छोटे से पार्ट हैं, बस हमें डोमेन रेंज ही लिखनी है और ये क्वेश्चन हो जाएगा। बट हमें एफ इनवर्स की डोमेन रेंज को डिस्कस करना है, जो कि हमने आई होप सो कि आपने 1.2 की भी क्लास 0 देखी हो, वहाँ पे डिस्कस किया था। तो आज हम डिटेल से थोड़ा देख लेते हैं। देखें, बड़ी सिंपल सी स्टोरी है कि हमने एक बात की थी कि अगर x नाम का एक सेट है और एक y नाम का सेट है, ठीक है, तो इसके जितने भी एलिमेंट्स होंगे वो x नेम के होंगे और इसके भी जो भी एलिमेंट्स होंगे वो y नेम से होंगे, y1, y2, y3 up to, okay, goes on. और हमने ये कहा कि जो भी फंक्शन x से y की जानिब जाएगा वो हमारा f नाम से फंक्शन होगा, और ये किस फंक्शन को डिनोट कर रहा है, ये डिनोट कर रहा है f is equal to f of x को। That's why we are going to use always कि f of x को हम y के इक्वल रखते हैं, क्योंकि x में जो भी वैल्यू पुट करोगे उससे आंसर किसका आएगा, y का। तो इससे एक चीज़ हमें समझ आ गई कि इससे हमें पता चला कि x हमारी क्या है, डोमेन है, और y हमारी क्या है, रेंज है। क्योंकि ये हम पढ़ चुके हैं कि जब हम कोई चीज़ पुट करते हैं तो वो डोमेन होती है, उससे जो चीज़ निकलती है वो रेंज होती है। आई होप सो ये रिसेंट चैप्टर आप समझते हो, क्लासेस में पढ़ चुके हो, 1st ईयर में भी डिटेल में हमने पढ़ा था। रिसेंट चैप्टर मेरा मतलब ये था कि एक्सरसाइज तो चैप्टर 1 ही चल रही है, लेकिन रिसेंट चैप्टर मतलब 1st ईयर में जो चैप्टर पढ़े थे हमने।
ओके, अब हम बात करते हैं एफ इनवर्स क्या होता है। तो बड़ा सिंपल सा इसका तरीक़ेकार है, क्लास ज़ीरो में भी मैंने बताया था कि जो हम डायरेक्शन में जा रहे हैं इस डायरेक्शन के अकॉर्डिंग स्टोरी कुछ यूँ है कि हम एक्स से मैप कर रहे हैं किसकी तरफ, वाई की तरफ। So according to this, this is our domain and this is our range. It's a quite simple method. अब यहाँ पे क्या होने लगा है, यहाँ पे ये होने लगा है कि हम इसको रिवर्स में चला देंगे, या तो जो चीज़ रिवर्स में चलती है वो उसका ऑपोजिट होती है। तो जब y से हम x की जानिब जाएंगे तो ये चीज़ हो जाएगी f इनवर्स। और f इनवर्स के बारे में हमें दो चीज़ें और डिस्कस करनी है, वो जल्दी से मैं बता देता हूँ। पहली ये कि जब हम इधर से इस तरफ जाएंगे तो सिचुएशन चेंज हो जाएगी, तो y हमारी डोमेन बन जाएगा और x हमारी रेंज बन जाएगा। क्यों? क्योंकि ये जो स्टेटमेंट मैं लिखने लगा हूँ ये इसको जस्टिफाई करेगी कि f इनवर्स के अंदर हम क्या करेंगे कि जब हम अब y की वैल्यू पुट करेंगे तो x का आंसर आएगा। देखिए कैसे कि अगर मैं यहाँ पे ये कह दूँ कि x is equal to f of y, तो ये किसी हद तक बात ठीक है। उसकी रीज़न क्या है कि अब मैंने y की वैल्यू पुट करनी है तो उससे x का आंसर निकलना है, लेकिन यहाँ पे f इनवर्स y आएगा, f ऑफ y नहीं आएगा। आई होप ये स्टेटमेंट आप जानी पहचानी लग रही होगी आपको कि x is equal to f inverse y, because अब हम y में वैल्यू पुट करेंगे तो उससे x का आंसर निकलेगा। तो हमें पता क्या चला कि f जो हमारा होता है फंक्शन वो x मैप करता है y की तरफ, और जो हमारा f इनवर्स है उसमें क्या फंक्शन होता है, उसमें y मैप करता है किसकी तरफ, x की तरफ। So according to this phenomena हमें करना क्या है कि हमें as a function domain range जो निकालनी आती है, अकॉर्डिंग टू दैट हमें क्या करना है, डोमेन और रेंज निकालनी है। जब डोमेन रेंज निकल आए तो क्या करना है कि फंक्शन की जो डोमेन होगी, जो फंक्शन की f की डोमेन होगी वो हमारे f इनवर्स की रेंज होगी। इतना टफ नहीं है जितना सुनने में लग रहा है। जब हम क्वेश्चन करेंगे तो आप इजीली देख पाओगे ये तो बहुत ही सिंपल था, सर टफ करके बता रहे थे, सॉरी फॉर दैट, मेरे बोलने में ऐसा लग रहा है, है बहुत सिंपल सा। इसी तरह जब हम फंक्शन की रेंज निकालेंगे तो वो एक्चुअली डोमेन होगी किसकी, इनवर्स की। तो यहाँ पे अगर आप सिंपल वे में लिखना चाहो तो बेशक स्टेटमेंट बना के लिख लो, डोमेन ऑफ फंक्शन, यहाँ पे अगर आप कहते हैं तो मैं लिख देता हूँ, बेटर रह जाएगा। डोमेन किस चीज़ की, फंक्शन की, ये रेंज होती है किस चीज़ की, एफ इनवर्स की। बहुत ही सिंपल है यार, इससे simple concept I think so कि आपका और क्या बनेगा यार, इससे सिंपल मुझे क्या लगेगा कोई कॉन्सेप्ट बन सकता है। इसी तरीके से जो रेंज होगी फंक्शन की या वो डोमेन होगी किसकी, इनवर्स की। तो बस ये एक लाइन याद करने से हमारा पूरा टॉपिक कवर अप हो गया। आई होप सो ये आपको बोर्ड पे नज़र आ रहा हो वहाँ तक। समटाइम मुझे पता नहीं चलता बोर्ड कहाँ तक नज़र आ रहा है, प्रॉब्लम आ जाती है। तो बस ये आइडिया देना था, अगर किसी ने नोट नहीं किया हुआ ये वाला पोर्शन तो नोट कर लीजिए। मैं इसको इरेज करने लगा हूँ क्योंकि मुझे पार्ट वन और टू जल्दी से आपको करवाने हैं। और आइडिया यही चलेगा, हम फंक्शन की डोमेन निकालेंगे क्योंकि हमें गिवन क्या है, फंक्शंस, और फिर उनका रिवर्स कर देंगे तो वो हमारी डोमेन और रेंज हो जाएगी किसकी, इनवर्स की। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले डोमेन ऑफ फंक्शन। चलें पूरा लिख लीजिएगा, not a big deal. Domain of function और रेंज ऑफ फंक्शन। ओके, तो जब डोमेन की बात आती है तो बड़ा सिंपल सा मेथड है। स्क्वायर रूट के लिए हमारे पास क्या, हम क्या करते हैं, दो तरीके हैं। एक तो इसको ग्रेटर देन इक्वल टू ज़ीरो भी ले सकते हैं और इस तरीके से भी आंसर निकाल सकते हैं। दूसरा हम वर्बली भी देख सकते हैं, बड़ा सिंपल है मेथड कि हमारे पास कभी भी ये हमारी ज़ीरो लाइन आ गई, नंबर लाइन, कि यहाँ पे स्क्वायर रूट में कोई भी वैल्यू माइनस वाली नहीं बननी चाहिए। क्या? हाँ, माइनस वाली नहीं बननी चाहिए और जो मर्जी बन जाए। तो इससे हमें पता क्या चल रहा है कि अगर हम इसके अंदर माइनस टू पुट कर देते हैं, क्या पुट कर देते हैं, माइनस टू। अगर मैं ये वाली वैल्यू पुट कर देता हूँ माइनस टू, तो no problem, minus two plus two zero, zero affordable है, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसमें माइनस थ्री पुट कर देता हूँ एक्स की जगह पे, तो माइनस थ्री प्लस टू यानी माइनस थ्री प्लस टू अगर स्क्वायर रूट में है तो क्या आंसर आएगा, minus one, which is not acceptable. तो इसका मतलब मुझे माइनस थ्री को नहीं इंक्लूड करना, हाँ मैं माइनस टू को इंक्लूड कर सकता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, मैं सिंपली माइनस टू को इंक्लूड करूँगा और कहाँ तक जाऊँगा, मैं पॉजिटिव इन्फिनिटी तक जाऊँगा। तो डोमेन आ गई, it's quite simple and easy. I hope ये आपको समझ आया। तो अगर इस वे में सोल्व करोगे तो क्या होगा, प्लस टू उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस टू। तो ये भी तो यही कह रहा है कि एक्स की जो वैल्यू है वो माइनस टू से लेकर इक्वल भी है माइनस टू के और माइनस टू से बड़ी हो रही है। तो देखो मैंने वही तो कहा कि माइनस टू से लेकर पॉजिटिव वे में आगे जाई जा रही है। खैर ये टॉपिक हम बहुत दफ़ा डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं Exercise 1.1 में भी, तो अभी मैं इसको डिटेल में नहीं लेके जाता, बस आइडिया देना था, वो आपको आई होप सो हो गया होगा। ओके, अब स्क्वायर रूट वाली रेंज की बात करते हैं। This is quite easy and simple. याद रखना कि जब भी बात आए स्क्वायर रूट की तो स्क्वायर रूट की रेंज हम हमेशा बताते हैं कि रियल नंबर सिर्फ पॉजिटिव वाले, इस तरीके से भी लिखा जा सकता है, और अगर आप चाहें, आपकी मर्जी है, तो आप इस वे में भी लिख सकते हैं, जैसे हम इंटरवल के तरीके में लिखते हैं कि ज़ीरो से लेके पॉजिटिव इन्फिनिटी तक। आई होप यहाँ तक आपको क्लियर है। ओके, अब मज़ेदार बात, ये तो फंक्शन की आई ना डोमेन रेंज, अब हमें किसकी लिखनी है, इनवर्स की। ओके, तो हम लिखेंगे फोर एफ इनवर्स। तो हम एफ इनवर्स की जब बात करेंगे तो सिंपली आपने क्या करना है, जो डोमेन थी रेंज थी उनको रिवर्स कर देना, यानी डोमेन अब जब इनवर्स की आएगी तो जैसे मैंने वहाँ पे लिखा हुआ है, आई होप आप देख सकते हो, क्या वो देखो ज़रा उस तरफ <laughs> उसको पढ़ो एक दफ़ा, क्या लिखा है मैंने कि हमने जो डोमेन रेंज है उनको पलटा देना है कि अब हमारी जो डोमेन ऑफ एफ इनवर्स है वो रेंज ऑफ एफ है। तो इसकी डोमेन क्या होगी, रियल नंबर पॉजिटिव वाले, और रेंज क्या होगी, माइनस टू से लेकर पॉजिटिव इन्फिनिटी तक। दैट्स इट, बस हो गया, पहला पार्ट ख़त्म हो गया। या इतना ईजी है यार। ओके, तो जहाँ कन्फ्यूजन हो रही है वीडियो को पीछे करके आप देख सकते हो, लेकिन बेटर वे यही है कि आप एक क्वेश्चन करने के बाद जानते हो मैं क्या कहने वाला हूँ, बाकी पार्ट खुद करने की कोशिश ज़रूर करो। फोर तो पार्ट्स हैं वो भी छोटे छोटे से ऐसे हो जाएंगे, ऐसे ही हो जाएंगे, डोंट वरी, बस ट्राई करो। ओके, पार्ट नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं। और यार मुझे अफसोस हो रहा है कि इसने क्या लिख दिया, आप देख सकते हो ना, या डोमेन ऑफ एफ लिखते हैं, ये एफ ऑफ एक्स क्यों लिख रहा हूँ मैं, कि ये क्या लिख दिया उसने, उसने तो क्वेश्चन ही ख़त्म कर दिया। जो लोग डोमेन रेंज का टॉपिक पढ़ चुके हैं वो मेरी बात समझ रहे होंगे, जिन्हें कन्फ्यूजन हो रही है भैया जी वीडियोस कंप्लीट देखो ताकि आपको अच्छे से समझ आए। हमें डोमेन और रेंज लिखनी है फंक्शन की, और फ्रैक्शन वाली वैल्यू जिसमें डिनोमिनेटर आ जाए, हम ये जानते हैं कि यहाँ पे जो वैल्यू पुट करें और उससे ये वैल्यू ज़ीरो हो जाए, मतलब एक्स की जगह क्या पुट करें कि नीचे वाला फ्रैक्शन जो है वो ज़ीरो हो जाए। तो अगर ये चीज़ ज़ीरो हो गई तो ये अनडिफाइंड हो जाएगा। इट मीन्स कि यहाँ फोर पुट करने से ये डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे वो वैल्यू हम डोमेन से निकाल देंगे, यानी वो वैल्यू, मैं कितनी दफ़ा बोल रहा हूँ ना, या वो वैल्यू जो यहाँ पुट करने से हमारी वैल्यू अनडिफाइंड हो जाए, यानी कि एक्स की जगह अगर फोर पुट करेंगे तो फोर माइनस फोर ज़ीरो हो जाएगा। तो हम कहेंगे all the real numbers except कौन सी वैल्यू, फोर। फोर को निकाल के सारे के सारे रियल नंबर हम इसके अंदर पुट कर सकते हैं। आई होप आप मेरी बात को समझ रहे हो। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, अगर फ्रैक्शन आ जाए तो हम क्या कहते थे कि हमने अगर फोर पुट कर दिया इसके अंदर तो ये चीज़ क्या हो जाएगी, ये चीज़ ज़ीरो हो जाएगी। डज दैट मीन कि ये चीज़ अनडिफाइंड हो जाएगी। तो फोर को निकाल के सारे के सारे रियल नंबर। ऑलराइट, डोमेन के बाद बात कर लेते हैं रेंज की। रेंज जब भी हमारे पास फ्रैक्शन आए, अब जानते हैं, हम डिस्कस कर चुके हैं, हमने मेथड भी पढ़ा था, सीखा भी था कि रेंज के लिए अलग से एक पूरी वीडियो है, what is range, how to find range, exercise 1.1 की। आई होप आपने देखी होगी कि जब भी हमारे पास फ्रैक्शन आए तो हम क्या कहते हैं, नोमिनेटर ऑफ, हम यानी कि रियल नंबर लिखते हैं, all the real numbers except किसको निकालते हैं, नोमिनेटर ऑफ, यानी कि हमारा जो पॉलिनोमियल वैल्यू है एक्स लिखा है, कोफिशिएंट ऑफ यानी कि इसका नोमिनेटर का कोफिशिएंट, तो एक्स के साथ क्या लिखा है जी, कुछ नहीं लिखा तो क्या लिखा है, वन। और इसी तरीके से कोफिशिएंट ऑफ डिनोमिनेटर, वो क्या एक्स के साथ क्या लिखा है जी, वन लिखा है। अब जिन्हें कंफ्यूजन हो रही है, थोड़ी सी भी समझ नहीं आ रही, रेंज वाली वीडियो ज़रूर देखो कि हम जब फ्रैक्शन में कोई भी फंक्शन मिलता है फ्रैक्शन में, तो हम उसकी रेंज कैसे फाइंड करते हैं। सिंपल में हमें बस इतनी सी बात है कि हमने ऊपर और नीचे देखना है वेरिएबल कौन सा है, तो एक्स वेरिएबल है, तो ऊपर भी वेरिएबल के साथ जो लिखा है, जिसके साथ कुछ नहीं होता उसके साथ क्या होता है वन, वो लिखना है। और फिर नीचे भी देखना है वेरिएबल है तो उसके साथ क्या लिखा है वन, वो लिखना है, और उस वैल्यू को रियल नंबर में से सब्ट्रैक्ट कर देना। ये हमारी क्या हो जाएगी रेंज। आई होप आप समझ रहे हो अब, ठीक है। तो अगर किसी ने वीडियो नहीं देखी काइंडली वो वीडियो देखो। ओके, अब हमने फंक्शन के लिए तो लिख लिया, अब हमने किसके लिए लिखना है, हमने अब एफ इनवर्स के लिए लिखना है। तो सिंपली बस इनको रिवर्स कर दो, या कि जो उसकी डोमेन थी वो इसकी रेंज हो जाएगी और जो उसकी रेंज थी वो इसकी डोमेन हो जाएगी। तो domain of f inverse is equal to जो उनकी रेंज थी यानी कि रियल नंबर सब्ट्रैक्ट वन। वन क्यों लिख रहा हूँ, वन ओवर वन यार वन ही होता है, तो आप चाहो तो इस जगह पे भी क्या लिख सकते हो, one. So it's not a big deal. Okay, इसी तरह डोमेन के बाद अब हम क्या लिखेंगे, range of f inverse. It's quite simple and easy thing literally. तो वो क्या थी, रियल नंबर्स 4 होगा या सब्ट्रैक्टेड 4, दैट्स इट। तो पार्ट नंबर 1 और पार्ट नंबर 2 मैंने आपको करवा दिए। 3 और 4 खुद करने की कोशिश यार ज़रूर करो ताकि आपको खुद से करने को आए। कॉन्फिडेंस तभी बिल्ड होगा जब आप खुद करेंगे। ट्राई करो एक दफ़ा, मैं तो करवाऊंगा ही। So let's continue. Alright guys, let's do the remaining parts. Part number 3 की अगर बात करें, क्वाइट सिंपल एंड ईजी है कि फंक्शन गिवन है 1 over x plus three and domain खुद ही बताई जाता है हर दफ़ा, यहाँ भी वहाँ भी हर जगह बताए जा रहे हैं। तो हम क्या कर सकते हैं कि x is not going to be equal to 3, never ever. या तो हम जानते हैं क्यों, क्योंकि अगर यहाँ पे माइनस थ्री आ गया, यहाँ पे माइनस थ्री ही लिखा होगा, सॉरी मैंने 3 लिख दिया, क्यों, क्योंकि अगर यहाँ माइनस थ्री पुट कर दिया तो minus three plus three which is equal to zero, तो ये चीज़ हो जाएगी 1 over zero which is undefined. तो हमने ये बहुत दफ़ा पढ़ा है कि अनडिफाइंड जो होता है वो रेंज में नहीं आता। तो हमने क्या करना है कि वो वैल्यू या वो वैल्यू जो यहाँ पुट करने से ये चीज़ ज़ीरो हो जाए, फ्रैक्शन ज़ीरो हो जाए, उसे रियल नंबर में से निकाल दो। So all the real numbers except subtracting minus three. Clear? I hope so. या कि हाँ, या तो रेंज इसकी कैसे होगी, एक चीज़ याद रखिएगा, बहुत ही सिंपल सी बात बताने लगा हूँ, हमेशा याद रखना, अगर कोई भी फंक्शन कांस्टेंट ओवर लीनियर है, यानी कि ये समझ लो कि अगर फ्रैक्शन में लीनियर आ जाए, लीनियर फंक्शन जिसमें वेरिएबल की पावर 1 होती है, तो अगर कुछ भी ऊपर लिखा है, नीचे अगर वो लीनियर है, नीचे अगर वो लीनियर है, रट्टा लगा लो क्योंकि ये समटाइम एमसीक्यू भी आ जाता है, तो आपने सिर्फ ये देखना है कि अगर इसकी डोमेन या रेंज देख रहे हैं ऐसे फंक्शन की, ऐसे फंक्शन की जिसका फ्रैक्शन में जो वैल्यू लिखी है वो लीनियर है, तो आपने याद रखना है ऑल द रियल नंबर्स 0 को छोड़ के। बस ये एक कॉन्सेप्ट है, तो अभी बस आपने याद कर लेना है, ठीक है, कि हमने क्या सीखा कि जब भी कोई फंक्शन ऐसा लिखा हो जिसकी फ्रैक्शन में लीनियर फंक्शन आ जाए तो हम ये कहते हैं कि उसकी रेंज क्या होगी, all the real numbers except then 0, 0 को छोड़ के। ओके, तो अब हम वही काम करते हैं जो पहले कर रहे थे कि अब हम इसी को लिख लेते हैं फॉर इनवर्स के लिए, तो वो तो आप जानते ही हो, क्वाइट सिंपल। या कि आपने क्या करना है कि उसी को घुमा देना है, domain of f inverse and range of f inverse. तो जो इसकी डोमेन थी वो उसकी रेंज होगी और जो इसकी रेंज थी वो उसकी डोमेन हो जाएगी। क्वाइट सिंपल, या all the real numbers except then minus three, that's it. Alright guys, अब हम बात करते हैं पार्ट नंबर 4 की। वैसे पार्ट नंबर 2 पेपर में ज़्यादातर आता है, पार्ट नंबर 1 भी आ जाता है, लेकिन मैं ये नहीं कह सकता इनमें से इंपॉर्टेंट कौन से, सभी इंपॉर्टेंट हैं। सीक्वेंस में समझते जाइए और प्रैक्टिस सबकी रखिए। ये ईजी इतने हैं कि इनमें टफ कुछ भी नहीं लगता यार मुझे तो, इसमें टफनेस की कहाँ से बात आ गई। ओके, पार्ट नंबर 4 की बात करते हैं। फिर वही बात कि अगर मैं इसको इक्वल टू 0 ले लूँ तो ये इज इक्वल टू 5 के इक्वल आएगा। तो 5 से लेके पॉजिटिव में जितनी वैल्यूज़ हैं वो सभी की सभी।
ये प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे उसने खुद बता दिया। ये एक काम बहुत अच्छा कर रहा है, हमें डोमेन्स खुद ही बताई जा रहा है। तो हम ये समझ सकते हैं कि 5 से लेके x क्या है, ग्रेटर की तरफ हो रहा है, तो domain of f is 5 include करना है और 5 से लेके पॉजिटिव इन्फिनिटी तक। I hope you get it. Okay, तो रेंज ऑफ एफ क्योंकि स्केयर है तो हम 0 से कोई भी वैल्यू बड़ी पुट करेंगे तो वो रेंज में आएगी, ये हम जानते हैं। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं और all the real numbers but positive ये भी लिख सकते हैं। I hope you get it completely. तो अब क्या करना है, वही काम जो पहले करते आ रहे हैं कि फॉर एफ इनवर्स। अब हम एफ इनवर्स की बात करते हैं। इनवर्स के लिए अगर इस क्वेश्चन के हमने डोमेन रेंज लिखने हैं तो क्या करेंगे, सिर्फ उन्हीं को उल्टा देंगे, यानी कि डोमेन ऑफ एफ इनवर्स और range of f inverse. And I hope you completely getting it because it's quite simple and easy यार। इसमें कुछ भी समझने वाला मुझे फील नहीं हो रहा कि इसमें कुछ टफ है, इतने इजी क्वेश्चंस हैं ये। ओके, तो डोमेन इसकी रेंज है तो हम लिख देंगे 0 से लेके भाई साहब पॉजिटिव इन्फिनिटी तक चले जाओ, और रेंज में क्या लिखोगे, 5 से लेकर पॉजिटिव इन्फिनिटी तक चले जाओ, एंड दैट्स इट, दैट्स इट या दैट्स इट। ये हमारे हो गए सारे के सारे पार्ट्स क्वेश्चन नंबर 3 के, और एक्सरसाइज भी काफ़ी आपको समझ में आ गई होगी। I hope so I have you well. कहीं कोई कंफ्यूजन हो, वीडियो को समझ नहीं आ रही, कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, कमेंट सेक्शन में मुझसे डिस्कस ज़रूर करो, आपकी राय मैटर करती है तभी आपसे पूछता हूँ। प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा, चाहे कोई कि, कितनी भी चीज़ आसान क्यों ना हो, अगर हम उसको ठीक से ना समझें या प्रैक्टिस उसकी ना करें, एक दफ़ा समझा और फिर बस कहा कि ये तो आ गया, it's quite easy quite simple, अब ये प्रैक्टिस कर चुके हो जो बात मैं कर रहा हूँ, आपके साथ ये हो चुका है एक्सपेरिमेंट कि एक चीज़ बहुत आसान लगी, हमने कहा this is quite simple and quite easy, ये तो मैं झटपट कर लूँगा, और जब हमने बाद में एक्चुअल में उसको इम्प्लीमेंट किया तो हमें प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई। तो एक कहावत है जो मुझे काफ़ी अच्छी लगती है कि हवा को तूफ़ान बनने में देर नहीं लगती। जी, तो बिल्कुल ऐसा ही है कि समटाइम क्या होता है कि आसान सी चीज़ भी हमारे लिए वबाल और मुश्किल बन जाती है, उसकी रीज़न हमारी लेस प्रैक्टिस होती है। तो कोई क्वेश्चन कितना भी ईजी या सिंपल क्यों ना हो, उसको एक दो दफ़ा कर लिया करो, आप ही के लिए बेटर है क्योंकि लॉन्ग टर्म में आपको फ़ायदा होगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अपना और अपने घर वालों का बहुत ख्याल रखिएगा। खुद आप सबको बेहद खुश रखे और बहुत कामयाब करे। खूब मेहनत करते रहिए लेकिन स्मार्ट वर्क के साथ। अल्लाह हाफिज़ क्लास।